नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के अपने यूट्यूब चैनल इंग्लिश लॉर्ण्स में देखे फ्रेंड्स आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो हम करने वाले हैं जिसका हम सभी को इतने टाइम से इंतजार था यानि की सीटेट के फॉर्म के बारे में देखे फ्रेंड्स आज से यानि की फॉस्ट अगस्त से जो आपकी सीटेट के जो डेट है वो आपकी ओन्लाइन फॉर्म की जो डेट है वो स्टार्ट हो चुके हैं आज से तो सबसे पहले लास्ट डेट का इंतजार किये विना आप अ नेक्स्ट थिंग कि जिन फ्रेंट्स ने अभी तक मेरे चैनल को सुब्सक्राइब नहीं किया है स्वाइ रिक्वेस्ट यू प्लेस सब्सक्राइब दा चैनल थाकि जब भी कोई भी जितनी भी वीडियो मैंने अपलोड की हैं वो सारी की सारी आपको मिल जाएं क्योंकि सीटेट से रिलेटेड जो पूरी की पूरी जो ग्रैमर है इंग्लिश की जो पार्ट है वो मैं करवालने वाली हूँ पूरा का पूरा कंप्लीट और इसके बाद हम लोग साइकोलोजी के भी टॉपिक से स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट फिंग की देखिए अब इसके बारे में जो भी इंफोर्मेशन है हम पहले सबसे पहले वो क्लियर कर लेते हैं कि जो स्टार्टिंग डेट है सीटेट की वो फॉस्ट अगत से स्टार्ट होने वाले हैं नेक्स्ट की जो लास्ट डेट है वो है 27 औवस्ट next की last date of depositing fees वो है 30 अगस्त और उसमें भी आप time ध्यान रखेंगे friends 3.30 के करीब इसका time है last time जो fees depositing का है वो next final verification payment of fees by the candidates 4th September 2018 and the next one is period for the online correction online correction के लिए जो आपको time मिलेगा वो मिलेगा 6th September से और 10th September तक का time आपके पास रहेगा यदि कोई भी आप online correction करना चाहते हैं तो ये मैंने आपको बताया starting से कि 1 अगस्त से start हो गए है form fill होना 27 अगस्त तक रहेंगे ठीक है जो fees depositing की last date है वो 30 अगस्त final verification होगी payment की वो 4th September को 6th September से और 10th September तक आप जो है जो भी online corrections करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं और next हम बात करते हैं इसकी fees की कि क्या इसकी fees रहेगी देखें friends general और obviously के लिए जो इसकी fees रहेगी वो सिर्फ paper first के लिए ठीक है या सिर्फ paper second के लिए यानि दोनों में से किसी एक के लिए यदि हम बात करेंगे तो उसकी fees रहेगी 700 रुपए और यदि paper first और second दोनों के लिए यदि हम बात करते हैं तो उनके लिए आपके fees रहेगी 1200 रुपए next की SC, ST, Physically Handicapped जो हैं उनके लिए paper एक के लिए यदि वो अपलाई करते हैं सिर्फ एक paper के लिए first के लिए या सिर्फ second के लिए अगर एक paper के लिए अपलाई करते हैं तो उनकी जो fees रहेगी वो रहेगी 350 और यदि paper second के यदि हम बात करते हैं यानि कि first और second दोनों के लिए 600 रुपए देखे फ्रेंट से सीटेट के बारे में अगर कोई other information अगर आपको चाहिए तो आप मुझे comment कर सकते हैं comment box में जाके and please subscribe the channel thank you friends